एक और सरकारी कंपनी SJVN में जो है अप्रेंटिसशिप की जगह निकलने निकली है और अगर आईटीआई के छात्र आप हैं, पास आउट हैं तो इसमें फॉर्म भर सकते हैं। सरकारी कंपनी है, यहाँ से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। आज का वीडियो मेरा इसी पे है पूरा कि क्या कौन कौन से ट्रेड के लिए वैकेंसी है, क्या आप लोगों को स्टाइपेंड मतलब सैलरी मिलने वाली है, क्या क्राइटेरिया है एजुकेशन का, सिलेक्शन कैसे होने वाला है। फ़िलहाल इसमें सिलेक्शन जो है वो उसके लिए कोई रिटन एग्जाम नहीं होने वाला है, तो अच्छी बात है ये। और आशा करते हैं आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले सभी छात्रों से निवेदन है कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर लें, क्योंकि ऐसी जानकारी यहाँ पर मिलती रहती है। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं SJVN limited में जगह निकली हुई है। सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर ग्रेजुएट मतलब बीटेक के लिए जगह निकली हुई है, उसके बाद डिप्लोमा के लिए निकली हुई है, उसके बाद आईटीआई के लिए निकली हुई है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन के लिए सौ जगह है, ऑफिस सेक्रेटरिएट शिप या स्टेनोग्राफर या ऑफिस असिस्टेंट या ऑफिस मैनेजमेंट के लिए पाँच जगह है, फैब्रिकेटर फिटर या वेल्डर के लिए दस जगह है, mechanical electronics general and mechanical के लिए पाँच है, IT communication technology IT computer assembly and maintenance के लिए पाँच जगह है। टोटल आईटीआई के लिए यहाँ पर जो है वो एक सौ पच्चीस जगह है। और आईटीआई पास चाहिए आपको किसी भी जो है इंस्टीट्यूट से। अब बात करें एज लिमिट की, तो एज लिमिट आपकी यहाँ पर जो है वो होने वाली है मिनिमम एज लिमिट अठारह साल, मैक्सिमम जो है वो तीस साल है। बाकी छूट आप लोग रिलैक्सेशन देख सकते हैं। स्टाइपेंड मतलब सैलरी की बात करें तो आईटीआई अप्रेंटिस के लिए सात हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी होने वाली है। एक साल की ट्रेनिंग होगी, reservation as per central government rule होगा और 25% का आरक्षण उनको दिया जाएगा जो प्रोजेक्ट अफेक्टेड फैमिली हैं या प्रोजेक्ट अफेक्टेड एरिया हैं। Only candidate who are domicile of Himachal Pradesh are eligible to apply. तो सिर्फ हिमाचल प्रदेश के लिए ही छात्रों के लिए है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है अदर स्टेट के छात्र इसमें जो है वो भाग नहीं ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो पहले से अप्रेंटिस कर चुका है कहीं से भी वो इसमें एलिजिबल नहीं है। बाकी और बात करें एजुकेशन की क्या चाहिए, तो यहाँ पर देखिए सिलेक्शन क्राइटेरिया देख लीजिए कैसे सिलेक्शन होने वाला है। तो आईटीआई ट्रेनिंग टेक्नीशियन के लिए टेंथ की जो है वो तीस परसेंट मेरिट लगेगी और सत्तर परसेंट मेरिट आईटीआई की लगेगी। टोटल यहाँ पर सौ परसेंट मेरिट में से निकाला जाएगा। और बात करें अप्लाई कैसे करना है, तो ऑफिशियल वेबसाइट है इसकी W W W dot S J V N dot N I C dot in. इस वेबसाइट से आपको लोगों को अप्लाई करना है। वैलिड मेल आईडी के साथ, वैलिड मोबाइल नंबर के साथ सौ रुपये फ़ीस लगने वाली है और S C S T P W D के लिए जो है वो कोई भी फ़ीस नहीं लगने वाली है। तो बाकी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। अब बात करते हैं लास्ट डेट क्या है अप्लाई करने का। उन्नीस बारह से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म खुल गया है और आठ जनवरी 2023 तक फॉर्म रहेगा। और यहाँ पर बाकी application are advised to apply enough to avoid last minute rush, मतलब लास्ट मिनट से बचने के लिए आप लोग पहले ही ऑनलाइन अप्लाई इसमें कर दें, ऐसा यहाँ पर लिखा हुआ है। और सारी जानकारी मैंने आपको दे दी।
फॉर्म की वेबसाइट ये है और सिलेक्शन क्राइटेरिया बता दिया, स्टाइपेंड बता दिया और जो आपकी मेरिट है वो कैसे बनेगी वो भी सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।